हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुब्राम सरोवर, आप देख रहे हैं Shubham Technical. दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं digi locker पर अपनी आईडी। जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे हैं कि digi locker क्या है। दोस्तों, digi locker केंद्र सरकार की तरफ से चलाए जा रहे डिजिटल इंडिया का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसमें आप अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, जैसे कि आप अपना पासपोर्ट उसमें अपलोड कर सकते हैं या वहां से सीधे ही आप एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस, आप अपनी आरसी, आप अपने किसी भी मार्कशीट की कॉपी उसमें एक्सेस कर सकते हैं या उनको एक सुरक्षित तरीके से डिजिटली रख सकते हैं। तो इसको लेकर केंद्र सरकार ने अपना एक सरकारी ऐप बनाया है digi locker, जिसमें आप अपना किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट उसमें सुरक्षित कर सकते हैं और उसमें ऑनलाइन एक्सेस भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं किस प्रकार से आपने digi locker में आईडी बनानी है और, और कहां से digi locker आपने अपने मोबाइल में ऐड करना है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं।
सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पाने के लिए अभी हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए।
digi locker में आप अपनी आईडी बनाने के लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाएं, वहां से सिंपली सर्च करें digi locker, तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकलकर सामने आ जाता है और वहां पर आपको दिखा रहा है इंस्टॉल। वहां से आप इस फ़ोन में इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लें और ये ध्यान रहे कि आप इसी ऐप को इंस्टॉल करें, कोई दूसरा ऐप इंस्टॉल ना करें। इसमें आपको 10 मिलियन डाउनलोड दिखा रहा है और इसमें 3.7 की रेटिंग दिखा रहा है और साथ में इसमें digi locker के नीचे दिखा रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो दोस्तों, इंस्टॉल करने के बाद में जैसे ही आप अपने फ़ोन में digi locker app ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकल कर आता है, जिसमें आपके सामने दो ऑप्शन दिखा रहा है, साइन इन और साइन अप। अगर आपने पहले से इस अकाउंट इस ऐप में अपना अकाउंट बना रखा है तो साइन इन पर क्लिक करें, अगर नहीं बना रखा है तो साइन अप पर क्लिक करें। तो साइन इन पर क्लिक करते हैं तो इसमें यूज़र नेम और पासवर्ड, अगर आपने पहले बना रखे हैं तो यूज़र नेम डालें और अपना पासवर्ड डालकर सिंपली इसमें एंटर कर लें। अगर आपने नहीं बना रखा तो साइन इन पर साइन अप पर क्लिक करेंगे तो आपसे ये पूछेगा आपका मोबाइल नंबर, तो 10 अंकों का आपने यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर लिखना है। तो चलिए हम इसमें अपना मोबाइल नंबर लिख लेते हैं। मोबाइल नंबर अपना 10 अंकों का लिखने के बाद में आपने इसमें यहाँ पर कंटिन्यू दिखा रहा है तो कंटिन्यू पर भी आप क्लिक कर लें। तो दोस्तों, जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर लिखकर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने निकल कर आता है, जिसमें आपसे 6 अंकों की ओटीपी दर्ज करने के लिए कहेगा। तो आप सर्च इसमें जो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आई है वो ओटीपी आप इसमें दर्ज कर लें और वेरीफाई पर क्लिक कर लें। तो चलिए वेरीफाई पर क्लिक कर लेते हैं। अब आपसे पूछ रहा है आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड इसमें दर्ज कर लें। तो आप अपनी मनपसंद का यूज़र नेम और पासवर्ड इसमें बना सकते हैं। तो इसमें आपने यूज़र नेम में आप अपनी फ़ोन नंबर दे सकते हैं, ईमेल आईडी दे सकते हैं। तो आप इसमें, मैंने इसमें अपनी ईमेल आईडी दी है यूज़र नेम में, और पासवर्ड में आपसे कह रहा है कि आठ से और तीस करेक्टर का आपने इसमें पासवर्ड लिखना है, जिसमें आपका अल्फ़ाबेटिक, न्यूमेरिकल और स्पेशल करेक्टर का पासवर्ड आप इसमें तीनों चीज़ मिलाकर ही आपने इसमें पासवर्ड बनाने हैं। तो दोस्तों मैं इसमें तीनों चीज़ मिलाकर पासवर्ड बना लेता हूँ। मैंने अपने पासवर्ड बना लिए, इंटर पासवर्ड और री इंटर पासवर्ड में सेम पासवर्ड आपने इसमें लिखने हैं और वहाँ यहाँ से वेरीफाई पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही वेरीफाई पर दोस्तों हम क्लिक करते हैं तो आपके सामने सेट मोबाइल पिन का ऑप्शन निकल कर आ जाता है। ये आपकी सुरक्षा के लिए होता है, तो अपने पिन यहाँ से सेट कर लें। चार अंक के पिन आपसे पूछ रहा है, कोई भी आप यहाँ से पिन सेलेक्ट कर लें और री एंटर में भी आप अपना वही वाला पिन दोबारा से एंटर करके आप अपना पिन यहाँ से सेलेक्ट कर लें और ये आपका पिन वेरीफाई हो जाता है। अब दोस्तों आपके सामने मेन बात यह है कि आपको इसमें अपना आधार कार्ड इसमें लिंक कराना होगा या वेरीफाई इसमें कराना होगा। तो यहाँ से आप अपना आधार नंबर इसमें डालेंगे, उसके बाद में कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका आधार कार्ड पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी आपने यहाँ पर दर्ज करना है और आपका आधार नंबर रजिस्टर हो जाएगा। इसमें नहीं दिखा रहा ओटीपी वाला ऑप्शन। दोस्तों मैंने पहले ही आधार नंबर वेरीफाइड किया हुआ है तो इसमें अभी नहीं दिखा रहा है। आप करेंगे तो आपके सामने कुछ अलग ही ओटीपी वाला ऑप्शन दिखाई देगा और तब आप इसमें अपना आधार कार्ड लिंक आसानी से करा सकते हैं। तो चलिए मैंने इसको पहले ही करा रखा है आधार कार्ड इसमें लिंक, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर इशूड में जैसे ही आप इशूड में जाएंगे तो आपके सामने आपका आधार कार्ड दिखा जाएगा। जैसे इसमें दिखा रहा है आपका आधार कार्ड नीचे दिखा देगा, लिंक हो रहा है, और यहाँ से आप अपना आधार कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। और कहीं भी आपने आधार कार्ड आईडी के रूप में दिखाना होगा तो यहाँ से ही आप अपना आधार कार्ड दिखा सकते हैं। तीसरा ऑप्शन इसमें दिखा रहा है अपलोड। अगर आपने किसी प्रकार की कोई फाइल आपने सुरक्षित ढंग से रखनी है तो यहाँ से आप उस फाइल को या उस फोटो को या किसी प्रकार की फाइल हो, पीएनजी फॉर्मेट हो और पीडीएफ फॉर्मेट हो या जेपीजी फॉर्मेट हो, किसी प्रकार का फॉर्मेट यहाँ से सेलेक्ट करें। जैसे मैंने यहाँ पे इसमें सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद में आपने ओके पर क्लिक करना है। तो आपका जो, जो भी फाइल यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे, वो इसमें सुरक्षित ढंग से सेव हो जाएगा। इसकी गारंटी यह है कि इसमें इतनी सुरक्षा प्रदान की गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कि किसी प्रकार से किसी का डाटा चोरी होने का खतरा नहीं होता है। आप सिंपली इसमें अपने डाटा सुरक्षित ढंग से रख सकते हैं।
तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से ये आपसे डॉक्यूमेंट में आप जाकर यहाँ से अपना फोल्डर भी बना सकते हैं। और जैसे मैंने इसमें एक अपना डाटा यहाँ पर सेव किया है वो दिखा दिया है नीचे, और अपना फोल्डर बनाकर भी आप अपना इसमें रख सकते हैं। इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे इसमें क्यूआर कोड का ऑप्शन भी दिया गया है। जो भी आप, जैसे आप कोई भी क्यूआर कोड आपको देखने को मिले तो इसमें आप स्कैन करके उसमें सीधे ही उससे आप एक्सेस कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शन, प्रोफाइल भी आप अपनी सेट कर सकते हैं और कुछ इस प्रकार से आप अपनी अपलोड, इशूड और डैशबोर्ड में अलग-अलग चीज़ें सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.